आज की जो class है उसमें हम बात करने वाले हैं वेक्टर एडिशन में resultant कैसे निकालेंगे ठीक है उसके लिए हम एक formula derive करेंगे और उस formula के according हम vector addition के अंदर जैसे आपकी last जो class थी उसमें parallelogram law और triangle law में हम एक resultant बनाते थे जैसे vector A और vector B का एक resultant vector होता था उस resultant vector को हम किस तरीके से find out करेंगे, उसको कैसे calculate करेंगे हम, इस बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं, ठीक है, एक formula हम derive करते हैं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे vector addition पे, addition, ये तो आपको पता ही है क्या है, जोड़ना होता है addition, ये होता क्या है basically, ये होता है अगर example consider करते हैं, आपके पास डो balls है, और साथ ही साथ आपको अगर कोई एक और ball देता है, तो total कितने balls हो गए, उसे पता करने के लिए हम करते हैं, addition, the process is addition तो total कितने हो गए, total 3 हो गए, ये तो आपको पता ही है, और अगर कोई scalar quantity रहता है, हम वैसे तो बात करेंगे vector addition पे, तो सबसे पहले देख लेते हैं, scalar quantities अगर रहता है, तो 2 scalar quantities का addition कैसे होता है For example, कि एक bag में चावल है, और इसके अंदर 2 kg चावल है, आप क्या करते हैं? और एक bag में चावल लेते हैं, यहाँ पर जो चावल है ये 3 kg चावल है, दूनों को आप एक बड़ा सा drum में रखते हैं, तो जब आप दूनों को यहाँ से चावल को डालेंगे, और यहाँ से भी तो यहाँ पर total कितना चावल होगा? आफ्यसी बात है, 3 kg और 2 kg मिला के 5 kg चावल होगा. चाहे आप इस वाले चावल को इधर से डाले, या फिर इधर से डाले, या फिर आप इसे उपर से डाले, या फिर साइड से डाले, direction से तो कोई फर्क नहीं पढ़ता है, वैसे scalar quantity के पास direction कहा होता है, वो तो सिर्फ उसके magnitude से ही defined हो जाता है, तो हम simply भी यह समझ सकते हैं, कि 3 kg और 2 kg चावल एक साथ अगर रखेंगे, तो 5 kg होगा, 2 प्लस 3 is equal to 5. तो जब scalar quantities, दो अलग-अलग scalar quantities, अगर उन्हें एक साथ मिला आ जाए, तो उसका result क्या होगा, यह अगर हमें पता करना होता है, तो simply हम algebraic addition करते हैं, 2 प्लस 3 is equal to 5. हाँ, मुद्दा यही है, कि आप kg के साथ kg को ही add कर सकते हैं, that means 2 masses को add कर सकते हैं, असा नहीं कि 2 kg के साथ आप 5 घंटा time, time को आप add कर सकते हैं, दोनों physical quantities को same होना होगा, addition का fundamental rule ही यही होता है, कि जिन दोनों को हम add कर रहे हैं, वो same nature का होना चाहिए, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, तो scalar addition में हमने देखा कि, यह बड़ा simply हम इसे जोड़ सकते हैं, दो quantities को, लेकिन vector addition इतना आसान नहीं होता है, जैसे कि, एक example consider करते हैं, माल एक surface है, और इस surface में एक block रखा हुआ है, इस ऐसा block रखा हुआ है, यह है वो block, इस block को माल आप धके लेंगे, और साथी साथ आपका कोई दोस्त भी धके लेगा, तो ऐसा होगे यह block, इसे आप दोनों धके लेंगे, आप और आपका दोस्त, तो यहां से आप इसे धकेल रहे हैं, और आपका धकेलने का जो direction है, वो direction कुछ इस direction में है, आप इस direction में इस block को धकेल रहे हैं, और साथी साथ आपका दोस्त आ जाता है, यह भी इसे धकेलता है, और आपका दोस्त जो है, इसे धकेल रहा है कुछ और ही direction में तो आपका दोस्त माल ले कि इसे जो धकेल रहा है ये अब कुछ इस direction में धकेल रहा है इस direction में तो यहाँ पर दो forces act हो रहा है एक तो ये वाला force आप जो लगा रहा है चलिए F1 नाम देते हैं से force तो vector quantity है और एक force जो आपका दोस्त लगा रहा है F2 नाम देते हैं से तो ये जो block है क्या ये F1 के direction में move करेगा या F2 के direction में move करेगा अब खुद सोचे ये ना तो F1 के direction में और नहीं F2 के direction में move करेगा बलकि ये बीचो बीच कोई एक path में move करेगा कुछ ऐसे direction में move करेगा इसका मतलब कि इस block पे हम मान सकते है कोई ऐसा force apply हो रहा है इस direction में जिसके कारण block में movement उसी direction में हो रहा है तो हम कह सकते F1 और F2 दोनो forces को मिलाने से एक force हमें मिलता है जो force की इस direction में होगा चलिए उस force को नाम देते हैं F तो यह F आया कहां से यह F आया इन दूनों को मिलाने से तो हम यहां से कह सकता है F1 और F2 को add करने से F मिलेगा लेकिन यह जो addition है यह जो sum हम कर रहे हैं यह simple addition नहीं है यह कुछ special addition है हम आगे देखें क्या है वो तो अगर F1 और हम F2 को जोड़े तो हमें मिलेगा F यहां से देखें कि अगर F1 का magnitude for example हम आ लेते हैं 5 Newton का है और F2 का magnitude यह 4 unit का है 4 Newton का है तो दोनों को मिलाने से 5 Newton और 4 Newton आपको यहां पर 9 Newton नहीं मिलने वाला है हमेशा नहीं मिलता है कुछ special cases में ही ऐसा होता है क्यूं होता है कैसे होता है चलिए इसी पर बात करेंगे तो हमें यहां पर समझना होगा कि हम vectors को जोड़ते कैसे है जैसे F1 अगर given हो F2 अगर given हो तो F हम कैसे पता करते हैं तो उसके लिए हम करते क्या है दो vectors अगर हो यहां पर F1 और F2 अगर है रहा है तो अगर इन दोनों को जोड़ना है जोनों का addition अगर आपको करना है परफार्म करना है तो आप क्या करेंगे आपको करना यह होगा कि इन दोनों में से किसी एक vector को पहला vector आप माल ले तो चलिए मैं इसे पहला और इसे दूसरा vector माल लेता हूँ आपको करना क्या है कि दूसरे vector को दूसरे vector को यहां से shift करके parallelly shift करके कुछ ऐसे ले जाना है हम इसे parallelly shift करेंगे तो हमने इसे parallelly shift करके कुछ ऐसे भेज दिया ताकि पहला vector का जो head है head कौन सा होता है head होता यह वाला part एक arrow का ये वाला part head होता है जिस direction में वो move कर रहा है वो वाला part और उसके opposite direction में जो होता है जैसे कि ये उसका tail है तो यहाँ पर पहले vector के head के साथ दूसरे vector के tail को जोड़ दे अब जहां से हमने शुरुवात किया था पहले vector से जो हमने शुरुवात किया था पहले vector के tail से जहां से शुरुवात हो रहा है वहाँ से final position तक दूसरे vector के head तक जोड़ते हुए एक vector बना है ये होगा इसका result ये दो vectors मिलके आपको as result ये वाला vector दे रहा है यहाँ पर ये जो force मिल रहा था आपको resultant force इसे हम कहते हैं जो दूनों का result होगा तो नों को जोड़ने से जो result होगा इस resultant force का direction होगा कुछ ऐसा और उसका magnitude होगा कुछ इतना आप यहाँ से देख ले resultant force का direction कुछ इस direction में होना चाहिए तो अब हम ये देखने वाले हैं कि ऐसा क्यूं होता है ऐसा क्यूं होता है इसे समझने के लिए हम एक simple example consider करेंगे displacement का आप मान ले कि एक चीटी को observe कर रहे हैं तो एक चीटी यहाँ पर है आप सुबह 10 बजे देखते हैं कि चीटी वहाँ पर है अब आगे आप ये पाते हैं कि 11 बजे चीटी यहाँ तक पहुँच जाती है यहाँ तक तो ये आपने देखा 11 बजे इसका पात कुछ भी हो चलिए इसका पात मान लेते हैं ऐसा था लेकिन हम अगर displacement पता करें तो displacement हम कैसे पता करें कि displacement होता क्या है इस point से इस point का displacement displacement vector quantity होता है इसके पास magnitude और direction दोनों होता है इसका magnitude क्या होता है इसका magnitude होता है initial position से final position का जो distance है वो यह तो हो गया इसका magnitude चुकि यह vector है तो इसे arrow से हम denote करेंगे और इसका direction क्या होता है इसका direction होता है from the initial point to the final point तो इसका direction हो गया ये तो ये हो गया vector कौनसा vector? displacement vector आपने चीटी को observe किया 10 बज़े से 11 बज़े तक सुबह 10 से 11 बज़े तक तो ये हुआ चीटी का displacement भले ही इसका path कुछ भी हुआ आसा हो चीटी का path कुछ भी हो path displacement path पर dependent नहीं होता है अब आगे आप फिर से observe करना शुरू करते हैं और आप 12 बज़े तक इसे observe करते हैं आपने देखा कि चीटी जो है 12 बज़े यहां पहुँच जाती है यहां पर तो अब इसका displacement कितना हुआ 11 से 12 बज़े तक displacement कितना हुआ अभी time कितना है अभी time है 12 दो पहर के 12 बज़े तो अगर आप से पूछा जाए 11 बज़े से 12 बज़े तक displacement कितना हुआ तो आप कहेंगे 11 बज़े से 12 बज़े तक का displacement मतलब initial position यह, final position यह तो 11 से 12 बज़े तक का displacement होगा यहां से लेके यहां तक कुछ ऐसा तो यहां यह जो है, यह pink कलर का arrow यह represent कर रहा है displacement मैं in short लिख रहा हूँ, displacement from 10 to 11 o'clock और यह blue कलर का जो arrow है, यह क्या represent कर रहा है? यह blue कलर का arrow represent कर रहा है, displacement from 11 to 12 o'clock अब अगर आप से पूछ लिया जाए, पूरे इस दोरा पूरे प्रॉसस में, चीटी का total displacement कितना हुआ जैसे ही total displacement आप से पूछा गया, that means आपने observation शुरू किया था, 10 बज़े से, 11 बज़े तो एक intermediate time था, final time 12 बज़े है, 10 बज़े से 12 बज़े तक आपने observe किया, तो आप ने दो अलग-अलग displacement देखा, आपने देखा ये एक displacement, आपने देखा ये दूसरा displacement, लेकिन 10 से 12 बज़े तक, total अगर displacement आप देखे, तो आप क्या पाएंगे, चीटी ने शुरुवात यहां से किया था, और चीटी ने कुछ ऐसा path follow करते हुए, यहां तक travel किया, that means initial point ये, final point ये, तो displacement कितना होगा, इस case में, displacement जो होगा, आप ये पाएंगे displacement, यहां से लेके यहां तक होगा, आप देख ले, ये first displacement, ये second displacement, दूनों का मिला जुला असर आपको यहां पर दिखा, as resultant displacement, तो हम क्या करना है, देखे, पहला vector जो है, उसके head के साथ, दूसरे vector के tail को जोड रहे हैं, और finally, result पता करने के लिए, initial point से, that means, पहले vector के tail से लेके, दूसरे vector के head तक propagate कर रहे हैं, तो शायद इस example से, थोड़ा बहुत picture clear हुआ, कि हम vector sum जो करते हैं, vector addition जो करते हैं, उससे resultant vector पता करते हैं, उसका process यह क्यों होता है, अब एक मुद्दा और, कि resultant vector जब हम पता करते हैं, तो पहला vector आप खिसी को भी माण सकते हैं, दूसरा vector आप किसी को भी माण सकते हैं, for example, दो vector arbitrary vectors, हम consider करें एक vector ऐसा, और दूसरा vector arbitrary vectors दूसरा vector ऐसा, अब दोनों का sum आपको करना है आप इसे भी पहला vector मान सकते हैं इसे भी पहला मान सकते हैं तो मैं पहले इसे पहला vector मान लेता हूँ तो हम करेंगे vector sum चलिए इसे parallel shift कर दे तो vector तो नहीं बदलेगा तो हमने यहाँ पर इसे shift कर दिया अब पहले vector के head को दूसरे vector के tail के साथ जोड़ना होगा तो दूसरे vector को हम parallel कुछ ऐसे shift करेंगे कि इसके head के साथ जोड़ जाएं हम अलग जगा पे कर रहें ताकि picture थोड़ा clear हो clarity रहें एक ही जगा पे सब मिलना जाएं अब resultant vector हम कैसे पता करते हैं हमें करना ये होता है कि simply हम यहां से लेके जहां से हमने शुरुवात किया था पहले vector के tail से लेके दूसरे vector के head तक हम जोड़ देते हैं तो ऐसा कब हुआ जब हमने पहला vector इसे माना था अब अगर हम पहला vector इसे मानेंगे तो क्या होगा तो चलिए पहला vector देख लेते हैं ये अगर होता है तो इसे हमने मान लिया पहला vector हम क्या करते हैं अब दूसरे vector को copy करके ले आएंगे कुछ ऐसे parallel shift करते हुए कुछ ऐसे कि पहले vector के head के साथ दूसरे vector का tail जोड़ जाए और अब हमें करना ये होता है कि जहां से हमने शुरुआत किया था that mean ये point जहां पहले vector का tail है यहां से दूसरे vector के head को मिला दे आपको मिलेगा एक vector क्या ये vector और ये vector exactly same है आपको देख भी रहा है same है चलिए एक बार test कर लेते हैं तो इसे अगर मैं इसके साथ देख ले वही है अगर compare करूं तो आप पाएंगे exactly same vector है और साथ ही साथ vector को अगर हम parallelly shift करते हैं तो vector नहीं बदलता है that mean ये vector और ये vector दोनों same vectors है चाहे उसका initial position कुछ भी हो सो इस तरह से हमने देखा कि दो vectors में से किसी को भी हम पहला vector मान सकते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए चलिए यह देख लेते हैं कि अगर तीन vectors हो उन्हें अगर जोड़ना हो तो हम क्या करेंगे तो उसके लिए चलिए, यह हो गया पहला vector माल ले, और यह हो गया दूसरा vector माल ले, और साथी साथ यह हो गया तीसरा vector, तीनों एक ही point में act कर सकता है, that means, की कुछ ऐसा situation हो सकता है, की यहाँ पर act करें, एक ही point में act कर रहा तीनों, लेकिन हम तो parallel shift कर सकते हैं, और ये जो है act कर रहा है यहाँ पर एक body पे ये तीनों act कर रहा है वो body कुछ ऐसा है वो body कुछ ये है मानले तो अब आपको बताना होगा इस body पे जो तीन forces act कर रहे हैं एक दो और तीन इन तीनों के कारण जो resultant एक force बनेगा जिसके direction में ये body move करेगा वो direction कौन सा होगा तो इ vector addition के लिए हम करते क्या है इन तीनों vectors को जोड़ना होगा तो चली किसी को भी आप पहला वेक्टर मान सकते हैं तो हम यहां से पहला वेक्टर इसे माल लेते हैं यहां से हमने शुरुवात किया ध्यान रखे ये जो point है point basically यहीं पर होगा जिस object पे ये force act कर रहा है या फिर त थोड़ी दर पहले बात किया था अब इसके head के साथ जोड़ दे इसके tail को कुछ ऐसे और फिर उसके head के साथ उसी process को propagate करें आगे बढ़ा है उसके head के साथ फिर अगला वाला vector का tail को जोड़ दे इस तरह से कितने भी vector हैं आप जोड़ते जाएं सब का जो resultant vector होगा वो हम कै शुरुवात किया था यहां से हमने शुरुवात किया था यह पहला vector था जिसका tail है यहां से final vector के head तक आप चोड़ दे तो यह जो है यह हो जाएगा अब इसका resultant vector इन तीनों का तो हम कह सकते हैं अगर यह vector A है यह जो है दूसरा वाला vector B है और तीसरा वाला अगर vector C है साथ ही साथ यह resultant vector अगर vector R है तो हम कहेंगे कि vector A, vector B और vector C का जो vector addition है वो बराबर होगा resultant vector के यहां आप ध्यान से देखे कि इसका magnitude माले यह दो unit का है माले यह भी दो unit का है और यह तीन unit का है तो R जो है यह resultant vector जो है इसका जो magnitude होगा length देख ले magnitude के लिए हमें length देखना यह सकता है यहां पर क्योंकि 7 तब होता जब 2 कोoy साथ 2 को ऐसे जोडते और उसके साथ 3 को ऐसे जोडते तब यह length जो है यह 7 होता लेकिन यह 2 है माले फिर 2 को इधर ले जाए फिर 3 को इधर ले जाए तो यह जो distance है यह 7 नही हो सकता है तो इस तरह से यह 7 तभी होता, यह vector addition जो है, यह scalar rule या फिर कहें, algebraic addition तभी हो सकता, algebraic addition क्या है, कि 2 plus 2 plus 3 is equal to 7, यह होगी algebraic addition, सो vector addition, algebraic rule तभी follow करेगा, जब सारे के सारे vectors जो है, एक ही direction में act करें, 2 unit का, 2 unit का, और 3 unit का, एक साथ जोड़े, तो आपको यहाँ पर जो resultant vector मिलेगा, यह 7 unit का मिलेगा, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा, यह special case है, यह special case में ही ऐसा होता है, कि यह algebraic addition follow करता है, वरना vector addition जो है, यह special तरह का addition होता है, इसका special properties होता है, जिस पर कि हमने बात किया, हाँ तो, my dear students, यह जो class थी, इसमें आपको समझाया होगा, कि vector addition में resultant को कैसे find करते हैं, कैसे उसका magnitude निकालते हैं, बड़ा ही simple सा था, थोड़ा trigonometrical function इसमें यूज हुए हैं, जिसके बारे में basics थे सारे के सारे, जिसके बारे में आप अच्छे से समझ सकते हैं, तो इसमें किसी भी type की कोई problem हो, आप मुझे पूछ सकते हैं, doubt session से और या फिर directly, telephonically भी मुझे से पूछ सकते हैं, thank you, have a nice day.